नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के Video me ham बात करने वाले हैं कि Pradhan Mantri Awas Yojana के अंदर Flat महंगे क्यों हो रहे हैं जबकि सस्ते होने चाहिए। दोस्तों, इसी टॉपिक पर हम आज इस Video में चर्चा करेंगे और आपने जो हमसे सवाल करे थे तो इसके बारे में हम आपको ठीक से समझाने की कोशिश भी करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि हमारी नई नई लगातार वीडियो आप तक मिलती रहे। दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों ने हमसे सवाल किया था कि Pradhan Mantri Awas Yojana के अंदर ढाई लाख रुपए की सब्सिडी मिलने के बाद भी Flat सस्ते होने के बजाय महंगे क्यों होते चले जा रहे हैं। दोस्तों, ये मैंने भी बहुत पर्सनली फील किया है, क्योंकि जैसे कि आप लोगों ने ये चीज़ नोटिस करी होगी और इसीलिए आपने हमसे क्वेश्चन किया। तो दोस्तों, मैंने भी यही चीज़ फील की, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना दी जाए। दोस्तों, तो जैसे कि आपने हमसे सवाल किया था कि Pradhan Mantri Awas Yojana के अंदर Flat महंगे मिल रहे हैं। दोस्तों, महंगे मिलने का कारण क्या है वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। दोस्तों देखिए, जब हम पहले Flat लेते थे तो मान लीजिए कोई हम वन बी एच के हम Flat लेने गए तो वहाँ पर उसकी हमें Price जो है वो आठ या नौ लाख रुपए बताई जाती थी। और उसके साथ ही अब मान लीजिए Pradhan Mantri Awas Yojana में अगर हमें ढाई लाख रुपए की सब्सिडी मिलेगी तो उसके साथ आठ लाख रुपए का अगर कोई Flat है या नौ लाख रुपए का अगर कोई वन बी एच के Flat है तो ढाई लाख रुपए उसमें माइनस हो जाने चाहिए, क्योंकि सब्सिडी का मतलब ही यही होता है कि जो महंगी चीज़ हमें मिल रही है उसमें सरकार हमें थोड़ी मदद कर रही होती है। लेकिन अब हुआ क्या है, जैसे कि हम पहले Flat लेते थे तो नौ लाख का, मान लीजिए कोई दस लाख का Flat है तो उस पर ढाई लाख रुपए की अगर हमें छूट मिलती है तो हमें साढ़े सात लाख रुपए में हमें Flat पड़ना चाहिए। लेकिन बिल्डरों ने या बहुत से ऐसे जो गलत लोग होते हैं उन्होंने इसका फ़ायदा बना लिया है, यानी कि उन्होंने अपने लिए प्रॉफिट की चीज़ें बना ली हैं। जो Flat पहले दस लाख रुपए का मिलता था और हमें ढाई लाख की छूट मिलती थी, अब उसी दस लाख के Flat को अब वो बारह लाख में बेचने लगे हैं। बारह लाख रुपए में अगर मान लीजिए हमें ढाई लाख की सब्सिडी मिल भी जाती है तो भी हमें कोई बड़ा फ़ायदा नहीं हुआ। सरकार अपनी तरफ से सब्सिडी दे देती है, लेकिन हमें जो है वो महंगा का महंगा ही पड़ता है। तो यही वजह है कि बहुत सारे लोग Flat नहीं ले पा रहे हैं या बहुत सारे Flat नहीं बिक पा रहे हैं। तो दोस्तों देखिए, अगर मान लीजिए आप कोई Flat लेने जा रहे हैं और Flat की कीमत आपको अगर ज़्यादा लग रही है तो आप बार्गेनिंग कर सकते हैं। देखिए, बार्गेनिंग करना आप सभी का हक है। दोस्तों, यहाँ पर हम किसी के अगेंस्ट कुछ बोलना नहीं चाह रहे, लेकिन आपको यहाँ पर खुद अपना विवेक यूज़ करना है कि आप कहाँ पर ज़्यादा पैसा दे रहे हैं और कहाँ पर कम। दोस्तों, अगर आपको लग रहा है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा आपको कहीं पे Price मांगा जा रहा है तो आप उधर मत दीजिए, आप बहुत सी दूसरी जगहों पर भी ट्राई कीजिए। दोस्तों, यहाँ पर जो Price जो सेलेक्ट किए होते हैं वो अपने आप ही बिल्डरों ने ही सेलेक्ट किए होते हैं या Property डीलर्स ने ही सेलेक्ट किए होते हैं। गवर्नमेंट ने कोई भी यहाँ पर Price सेलेक्ट नहीं किया होता। गवर्नमेंट तो सिर्फ आपको सब्सिडी दे रही है, चाहे आप पाँच लाख का ले लीजिए चाहे आप दस लाख का ले लीजिए।
तो यहाँ पर अगर आपको सब्सिडी का फ़ायदा लेना ही है तो आप जेन्युइन Rate पर ही लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो आप सवाल कर रहे थे कि Property या Flat के Rate जो महंगे हो रहे हैं, तो दोस्तों महंगे होने का तो मुख्य कारण यही है कि जो बिल्डर्स या Property डीलर्स जो हैं उन्होंने इसका एक नाजायज़ फ़ायदा वो उठा रहे हैं। वो बैंक के साथ हो सकता है कुछ गड़बड़ हो या बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, आप खुद समझदार हैं। तो दोस्तों देखिए, सब्सिडी तो गवर्नमेंट दे रही है। अब अगर Flat ही अब जो पहले 9 लाख रुपए या 10 लाख रुपए में मिलता था, अब वो सब्सिडी का Rate ही उसी में अगर जोड़ दिया है तो हमें इसलिए अब उसका प्रॉफिट नहीं मिल पा रहा और यकीनन Flat महंगे हो गए हैं। जैसा कि मैं भी ये चीज़ नोटिस कर रहा हूँ, जो पहले 10 लाख का मिलता था वो अब 12 लाख में मिल रहा है, या पहले 8 लाख का मिलता था वो अब दो ढाई लाख रुपए महंगा ही हो गया है। ताकि जो बैंक अगर हमें लोन भी दे रहा था और उस पर जो सब्सिडी भी मिल रही थी, तो वो सब्सिडी देने के बाद भी हमारा जो Price है वो वहीं की वहीं खड़ा हुआ है। दोस्तों ये समस्या जो है मैं समझ सकता हूँ, लेकिन इसके ऊपर हम लोग कुछ नहीं कर सकते। बस हम यही कर सकते हैं कि आप जब भी अगर कोई Flat या Property देखने जा रहे हैं तो आप ये फिक्स अमाउंट मान के मत चलिए। आप कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा आप Price जो है वो कम करवा सकें और कम करवाने के बाद ही आप उस डील को कीजिए। अगर आपको लगता है कि वो Price ज़्यादा है तो आप डील को मत कीजिए, यही आप लोगों के लिए अच्छा होगा। तो दोस्तों ये एक जनरल इन्फॉर्मेशन थी, जनरल वीडियो थी आप लोगों के लिए। तो आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट कर सकते हैं। आपके कोई सवाल है तो हमसे पूछ सकते हैं और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों परिवार के साथ इस पर शेयर कीजिए। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।